नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे शारदीय नवरात्र साल 2020 में कब मनाई जाएंगी और घट स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या होगा। साथ ही हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कौन सी तारीख को कौन सा नवरात्र पड़ने वाला है और दुर्गा अष्टमी और दुर्गा नवमी किस दिन मनाई जाएगी। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, नवरात्र को हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से माना जाता है, जिसे पूरे देश में बहुत ही श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया जाता है। नवरात्र देवी दुर्गा को समर्पित पर्व है, जिसमें देवी के नौ अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है, जिन्हें नौ दुर्गा कहते हैं। शारदीय नवरात्र को सभी नवरात्र में सबसे प्रमुख और महत्वपूर्ण माना जाता है, इसलिए इसे महानवरात्रि भी कहा जाता है। यह अश्विन माह के शरद ऋतु में आते हैं, इसलिए इन्हें शारदीय नवरात्र कहते हैं। शारदीय नवरात्र का महत्व इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि यह नवरात्रि विजयादशमी के पर्व के ठीक पहले आते हैं। दोस्तों, साल 2020 में शारदीय नवरात्र 17 October 2020 दिन शनिवार से प्रारंभ होकर 25 October 2020 दिन रविवार को समाप्त होंगे। दोस्तों, नवरात्र के नौ दिनों में माता दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। दोस्तों, इस बार नवरात्र में नौ देवियों की पूजा के दिन इस प्रकार हैं। 17 October 2020 दिन शनिवार को पहला नवरात्र मनाया जाएगा। इस दिन घट स्थापना के साथ मां शैलपुत्री की पूजा की जाएगी और 18 October 2020 दिन रविवार को दूसरा नवरात्र मनाया जाएगा। इस दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा करें। 19 October 2020 दिन सोमवार को तीसरा नवरात्र पड़ेगा। इस दिन मां चंद्रघंटा की पूजा करें। 20 October 2020 दिन मंगलवार को चौथा नवरात्र होगा। इस दिन मां कुष्मांडा की पूजा करें। 21 October 2020 दिन बुधवार को पांचवा नवरात्र होगा। इस दिन मां शैलपुत्री की पूजा की जाएगी। 22 October 2020 दिन गुरुवार को छठा नवरात्र मनाया जाएगा। इस दिन मां कात्यायनी की पूजा करके उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। 23 October 2020 दिन शुक्रवार को सातवां नवरात्र पड़ेगा। इस दिन मां कालरात्रि की पूजा की जाएगी। 24 October 2020 दिन शनिवार को आठवां नवरात्र मनाया जाएगा। इस दिन मां महागौरी के साथ दुर्गा अष्टमी का पर्व मनाया जाएगा।
25 October 2020 दिन रविवार को नवा नवरात्र पड़ेगा। इस दिन मां सिद्धिदात्री की पूजा के साथ नवरात्र व्रत का पारण किया जाएगा। दोस्तों, नवरात्र में पूजा पाठ करने से जीवन में धन, वैभव, यश, मान सम्मान, प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। नवरात्र में घट स्थापना का विशेष महत्व होता है। नवरात्र की शुरुआत में ही घट स्थापना की जाती है। घट स्थापना को कलश स्थापना कहते हैं। इस कलश की स्थापना शुभ मुहूर्त में ही की जाती है। नवरात्र में घट स्थापना करने से घर में सुख समृद्धि एवं ऐश्वर्य का वास होता है। नवरात्र के दौरान कलश की स्थापना करना मंगलकारी माना गया है। ऐसा कहा जाता है कि कलश के मुख में भगवान विष्णु जी का, गले में रुद्र का तथा मूल में ब्रह्मा जी का तथा मध्य में देवी शक्ति का निवास होता है। दोस्तों, शारदीय नवरात्र 2020 में कलश स्थापना का मुहूर्त सुबह छह बजकर तेईस मिनट से लेकर दस बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। दोस्तों, कलश स्थापना प्रतिपदा तिथि में करना शुभ माना जाता है। प्रतिपदा तिथि का प्रारंभ 17 October 2020 को प्रातःकाल एक बजे से लेकर प्रतिपदा तिथि का समापन 17 October 2020 को रात नौ बजकर आठ मिनट तक रहेगी। दोस्तों, नवरात्र में घट स्थापना शुभ मुहूर्त देखकर ही करना चाहिए, क्योंकि घट स्थापना करके ही हम माँ दुर्गा को आवाहन कर पूजा के लिए आमंत्रित करते हैं। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।